वंदे काशीं विश्वनाथं छिन्नमस्तां च देवतां कालीं कृपामयीं नौमि जगन्नाथं पुनः पुनः। प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थान NIOS के स्टूडियो में आपका पुनः स्वागत अभिनंदन। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य, वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय पुरी से आपके मध्य उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रमांतर्गत बाईसवें पाठ पर्जन्य सूक्त के भाग दो के अध्ययन के लिए पुनः उपस्थित हूँ। इस पर्जन्य सूक्त में, इस पाठ में पर्जन्य सूक्त के मंत्र छह से दस तक का हम अध्ययन करेंगे। पर्जन्य सूक्त का छठा मंत्र इस प्रकार है। दिवो नो वृष्टिं मरुतो ररीध्वं प्रपिन्वत वृष्णो अश्वस्य धाराः। अर्वाडेतैन स्तनयित्नुनेह्यपो निषिन्नसुरः पितानः। यह मंत्र है। मैं पुनर् एक बार इस मंत्र का पाठ करता हूँ। दिवो नो वृष्टिं मरुतो ररीध्वं प्रपिन्वत वृष्णो अश्वस्य धाराः। अर्वाडैतेन स्तनयित्नह्येपो निषिञ्चत्र सुरः पितानः। यह मूल मंत्र हुआ, इसका पदपाठ इस प्रकार है। दिवः नः वृष्टिं मरुतः ररीध्वं प्रपिन्वत वृष्णः अश्वस्य धाराः अर्वाङ् एतेन स्तनयित्नुना आ इहि अपः निसिंचन असुरः पिता नः। यह पदपाठ हुआ। इसका भावार्थ इस प्रकार है। मंत्र में कहा जाता, हे मरुत, अंतरिक्षात अस्माकं कृते जलम प्रयच्छतु। हे पर्जन्य देव, हे मरुत स्वरूपी देव, अंतरिक्ष लोक से आप हम पृथ्वी लोकों के लिए, हमारे लिए जल प्रदान करें। वर्षणम कुर्वताम मेघानाम धाराम प्रवाहयतु। वर्षा करने वाले, जो वर्षा के कराने वाले मेघ हैं, उनकी धाराओं को प्रवाहित करें। अस्माकं पालकः प्राणदः त्वं जलं प्रयच्छन् गर्जन कुर्वता, गर्जनं कुर्वता मेघेन सह आगच्छ। हे हमारे पालक, हमारे पोषक, हमारे प्राण रूपी जल तत्व को देने वाले हे पर्जन्य देव, आप जल प्रदान करते हुए, गर्जना करते हुए मेघ के साथ पृथ्वी लोक में आए। आपका स्वागत है हमारे प्राण रूपी जल तत्वदारक, जल तत्वदायक हे पर्जन्य, आपकी महती आवश्यकता इस भूभाग में है, अतः आप हमारे लिए जल प्रदान करें। ऐसी चर्चा इस मंत्र में की गई है।
अग्रिम मंत्र है अभिक्रंदस्तनय गर्भमाधा उदन्वता परिदीया रथेना धृतिंसुकर्ष विषितन्यञ्चन् समाभवन्तूद्वतो निपादाः। यह मूल मंत्र हुआ, इसका पदपाठ इस प्रकार है। अभिक्रंद स्तनय गर्भम आधाः उदन्वता परिदीया रथेन धृतिं सुकर्ष विसितं न्यञ्चं समाः भवन्तु उत वतः निपादाः। यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र के भावार्थ को हम विचार करते हैं। मंत्र में कहा गया, हे पर्जन्य देव, हे वर्षाकारक भगवन, भूमिम, भूमि को प्रसन्न करने वाले, भूमि के मित्र हे पर्जन्य देव, भूमि को अभिमुखी करके, भूमि को उद्देश्य करके, पृथ्वी को परिलक्षित करते हुए आप गर्जना करें। औषधीषु गर्भम जलम स्थापयतु। औषधियों में आप गर्भ के रूप में जल की स्थापना कराएं, वृक्ष वनस्पतियों को रस से युक्त करें। जलयुक्तम रथम परितः भ्रमतु। हे भगवन, हे पर्जन्य देव, आप जलयुक्त रथ को संपूर्ण वसुधा में चारों तरफ भ्रमण करावें। विशिष्ट रूपेण बद्धम जलपात्रम अधोमुखीकृत्य जलम पिन्वताम। हे भगवन, विशिष्ट रूप से जो आवरक शक्ति के द्वारा उपनिबद्ध जलपात्र है, उसके बंधन को खोल करके उसको अधोमुखी नीचे की ओर उसका मुख करके पृथ्वी में जल का वर्षा करावें। ये न ऊर्ध्वस्थानम अधोस्थानं च समानं भवेत्, जिसके द्वारा जल, जिस जल के द्वारा, जिस जल प्रदान रूपी कर्म के द्वारा ऊपर का स्थान और भू का स्थान, अंतरिक्ष और भू समान के रूप में हो जावे, पृथ्वी भी हरी भरी रहे, ऐसी अभिलाषा इस मंत्र में की गई है। अग्रिम मंत्र है महांतंकोशमुच्चा निषिंच स्यंदन्तां कुल्या विषितः पुरस्तात् घृतेन द्यावा पृथिवी व्युन्धि सप्रमाणं भवत् वघ्न्याभ्यः। यह मूल मंत्र है। मैं पुनर् एक बार इस मंत्र का पाठ करता हूँ। महांतंकोशमुदचा निषिंचा स्यंदन्तांकुल्या विषिता पुरस्तात् घृते नद्या वा पृथिवी व्युन्धि सुप्रपाणं भवत्वघ्न्याभ्यः। यह मूल मंत्र हुआ। इसका पदपाठ इस प्रकार है। महांतम कोशम उत अव निसिंच स्यंदन्तां कुल्याः विशीताः पुरस्तात् घृतेन द्यावा पृथिवी इति वि उन्धि सुप्रपानं भवतु अघ्न्याभ्यः।
यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र के भावार्थ को हम विचार करते हैं। मंत्र में कहा गया, हे पर्जन्य देव मेघम ऊर्ध्वभागम आदाय गच्छतु किंच वर्षणं करोतु। हे पर्जन्य देव वर्षा के पूर्व में यह जो मेघाच्छिन्न आकाश है, ऐसे आकाश में स्थित मेघ को ऊपर करते हुए, ऊपर लेते हुए आप जाएँ और पृथ्वी में वर्षा कराएँ। नद्यः बंधन रहिताः सन्तः सम्मुख भागम प्रवहन्तु। नदियों को, नदियों के बंधन को खोलते हुए, नदियाँ बंधन रहित होते हुए सम्मुख भाग में प्रवाहित होवें, अग्रभाग में प्रवाहित होवें। जलेन द्युलोकम तथा पृथ्वीलोकम विशेष रूपेण सिक्तं करोतु। आप जल के द्वारा इस पृथ्वीलोक को और सूर्यलोक को, द्युलोक को विशिष्ट रूप से अनुसिंचित करें। गवांकृते पानीयम जलम वर्षतु। गौओं के लिए, मुझ मनुष्यों के लिए, वृक्ष वनस्पतियों के लिए अत्यंत उपादेय जो जलतत्व रूपी रस है, उसकी वर्षा करावें। तो विविध प्रकार से वर्षा की कामना इस मंत्र में पर्जन्य देव से किया गया है। अग्रिम मंत्र है, यत् पर्जन्यं कनिक्रदस्तनयन् हंसि दुष्कृतः प्रतीदं विश्वं मोदते यत्किंच पृथिव्यामधि। मैं पुनरेक बार इस मंत्र का पाठ करता हूँ। यत् पर्जन्यं कनिक्रदस्तनयन् हंसि दुष्कृतः प्रतीदं विश्वं मोदते यत्किंच पृथिव्यामधि। यह मूल मंत्र है, इसका पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। यत पर्जन्य कनिक्रदत स्तनयन् हंसी दुःकृतः प्रति इदं विश्वं मोदते यत किम च पृथिव्याम अधि। यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र के सरलार्थ को हम विचार करते हैं। हे पर्जन्य देव, यदा भवान तीव्र शब्दं कुर्वतः, गर्जनं कुर्वतः, दुष्कर्म कुर्वतां जनानां हननं करोति, तदा ये पृथिव्यां तिष्ठन्ति ते आनंदिताः भवन्ति। हे भगवान वर्षा के देव, हे पर्जन्य स्वामी, जब आप अत्यंत तीव्र शब्द करते हुए, गर्जना करते हुए, उन्नत शब्दों में गुंजायमान होते हुए, जब आप दुष्कर्मरत लोगों का सर्वनाश करते हैं, दुष्कर्म करने वाले लोगों का वध करते हैं, तब पृथ्वी में रहने वाले सभ्य समाज के मनुष्य अत्यंत आह्लादित होते हैं, आनंदित होते हैं, प्रसन्न होते हैं। ऐसी चर्चा इस मंत्र में किया गया है। अग्रिम मंत्र है, ओम अवर्षीर्वर्षमुदशु गृभायात् करधन्वान्यत्येतवा उ अजीजन ओषधीर्भोजनीय कमुत प्रजाभ्यो विदो मनीषाम। मैं पुनर् एक बार इस मंत्र का पाठ करता हूँ। अवर्षीर्वर्षमुदशु गृभाया करधन्वान्यत्येतवा उ अजीजन ओषधीर भोजनाय कमुत प्रजाभ्यो विदो मनीषाम। यह मूल मंत्र हुआ। इस मंत्र का पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। अवर्षीः वर्षम उत ऊम इति सुगृभाय अकः धन्वानि अति एतवै ओम इति अजीजनः ओषधीः भोजनाय कम उत प्रजाभ्यः अविदुः मनीषाम। यह पदपाठ हुआ। इसका सरलार्थ इस प्रकार है। मंत्र में प्रार्थना किया जाता है, हे पर्जन्य देव, भवान वर्षणं करोतु, भवान यत् पूर्ण रूपेण रोधं करोतु, जलहीन प्रदेशम अतिक्रम्य गमनयोग्यः भवतु, भोगकरणाय ओषधीनाम उत्पत्तिं करोतु तथा लोकात् प्रशंसां प्राप्नोतु। मूल भावार्थ ऐसा है, इस मंत्र में प्रार्थना करता है यजमान कि हे भगवान पर्जन्य, आप पृथ्वी में वर्षा कराएँ और आप पूर्ण रूप से जो वर्षा का अवरोध है उसको हटाएँ, पूर्ण रूप से वर्षा कराएँ। जो जलहीन प्रदेश है उसको उल्लंघित करके गमन योग्य आप बने, उसको उद्देश्य करके उस प्रदेश में आप निश्चित रूप से वर्षा कराएँ। और पृथ्वी में रहने वाले जीवों के विविध प्रकार के अन्नादि भोग के लिए औषधियों की उत्पत्ति कराएँ और समस्त लोक से आप प्रशंसा प्राप्त करें। हम जैसे यजमानों से आप स्तुत्य होवें, हम आपकी स्तुति करते हैं, ऐसी प्रार्थना इस मंत्र में की गई है। पर्जन्य सूक्त का सार संक्षेप इस प्रकार है। अस्मिन् सूक्ते प्रधानतः जलवर्षणस्य कृते प्रार्थना विधीयते। इस पर्जन्य सूक्त में विशिष्ट रूप से पृथ्वी में जल की वर्षा के लिए पर्जन्य से प्रार्थना किया गया है। तथा ही पर्जन्य देवतायाः माहात्म्य प्रकटनं क्रियते और प्रार्थना के साथ साथ भगवान पर्जन्य के विशेषताओं का वर्णन, उनके महात्म्य का वर्णन किया गया है। पर्जन्यः वृक्षान् खंडशः विधक्तान् करोति। पर्जन्य जो है वृक्षों को अलग अलग खंडों में विभक्त करते हैं। किंच भयंकरैः अस्त्रैः गर्जन अस्मिन् संसारे दुष्टानां संहारं करोति और विविध अस्त्रों से विभूषित होते हुए, गर्जना करते हुए इस संसार के दुष्टों का संहार करते हैं। रथारूढ़ स्वामी इव गच्छन् स्वस्य दूतान मेघान प्रकटीकरोति। रथ में उपविष्ट स्वामी के समान, रथ के स्वामी के समान चलते हुए वह अपने दूत रूपी मेघों को प्रकट करते हैं पृथ्वी में वर्षा के लिए। सिंहवत गर्जनम संपूर्णम आकाशम मेघाच्छन्नं करोति। सिंहवत गर्जन करते हुए संपूर्ण आकाश को मेघ से आच्छन्न करते हैं।
स वायुं प्रवहन विद्युतं प्रकटयन् ओषधीश्च उत्पादयन् जलेन पृथिव्याः प्राणिनां रक्षां करोति। वह वायु प्रवाह करते हुए, वायु का प्रवाह कराते हुए, विद्युत प्रकट करते हुए, बिजली प्रकट करते हुए, औषधियों का भरण पोषण करते हुए, वर्षा के द्वारा औषधि वृक्ष वनस्पतियों को उत्पन्न करते हुए, जल के द्वारा संपूर्ण पृथ्वी के प्राणियों की रक्षा करते हैं। ऐसी चर्चा पर्जन्य देव के विषय में इस सूक्त में किया गया है। धन्यवाद।